Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज मैं लेके आई हूँ एक और नई रेसिपी आपके लिए। तो आज हम बनाएंगे टमाटर की चटनी। हमें ऐसे ही नहीं बनाएंगे इसे, ये इस करके अलग है कि हम इसको भून करके फिर टमाटर की चटनी बना रहे हैं। देखिए जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ, आपको कोई भी नीचे स्टैंड ले लेना है और इन टमाटर को आपको डायरेक्ट गैस पे रखना है। कुछ लोग तवे में भी फ्राई कर रहे थे, लेकिन ये जो डायरेक्ट गैस का जो टेस्ट आता है ना, वो अलग ही रहता है। ये रेसिपी मैंने किसी से पूछी है, उन्होंने मुझे सजेस्ट किया कि ये रेसिपी ऐसे ही बनाएं तो ज़्यादा टेस्ट अच्छा आएगा। तो आप मेरे कहने के ऊपर एक बार ज़रूर बना के देखें। तो सबसे पहले टमाटर के ऊपर का जो पॉइंट होता है वो निकाल दें आप, और आपको इसको हाई फ्लेम नहीं रखनी है, स्लो फ्लेम पर भुनना है। अब आपको सूखी लाल मिर्च को भी ऐसे ही भुनना है जैसे मैं दिखा रही हूँ। आप इसका ध्यान रखें, घुमाते रहें, नहीं तो इसमें आग भी लग जाती है। तो आपको बड़ी केयरफुली से इसको अच्छे से भुनना है। देखिए जैसे मैं दिखा रही हूँ, आपको ऐसे ही फ्राई करना है। ये एक्चुअली मेरे में ज़्यादा मिर्च हो गई थी, तो आप अपने अकॉर्डिंग ही डालें जितना आपके घर वाले खाते हैं। ये देखिए जैसे मैं दिखा रही हूँ वैसे ही फ्राई आपको भुनना है। अब मैंने लहसुन लिया, लहसुन की कलियों को भी ऐसे ही भून लें। अगर आपके पास छोटे मुंह का कोई फ्लेम हो तो स्टैंड हो, उस पर भी आप रख के सबको भून सकते हैं। ये देखिए सब चीज़ भुन चुकी है। अब ठंडा होने दें इसको। ठंडा होने के बाद एक कुंडी लेनी है हमें, उसमें ये सब चीज़ मिक्स कर देनी है। ये जो ब्लैक ब्लैक इसकी भुनी हुई की परत है वो आप निकाल दें, क्योंकि इसका कड़वापन आता है। तो ये निकाल दें, जितना हो सके उतनी निकाल दें। अगर नहीं निकल रही है तो कोई बात नहीं, इसका टेस्ट भी आ जाएगा थोड़ा बहुत। ये देखिए जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ वैसे ही आपको निकालनी है। ठंडी होने के बाद ये अपने आप निकलने लग जाती है वैसे तो। ये देख ली कितने, देखिए कितनी आराम से ये निकल रही है। आपको ऐसे ही करना है, सारी चीज़ें आप पीस अच्छे से ग्राइंड कर लेनी है। इसको आप मिक्सी में नहीं डालें, जो ऐसे कूट के आप बनाओगे तो ज़्यादा टेस्ट आएगा। ये देखिए सारी चीज़ें आपको डाल देनी है और इनको अच्छे से कूट लेना है। पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है आपको, क्योंकि टमाटर भी पानी छोड़ेगा, तो पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। अब इनको अच्छे से हमें कूट लेना है। ये देखिए जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ, ये देखिए आपको अच्छे तरीके से ऐसे कूट लेना है। अब ये टमाटर लेना है, टमाटर के ऊपर भी जो ये ब्लैक परत है ये निकाल लें आप, ये इजीली निकल जाएगी। देखिए आराम अपने आप निकलने लग जाती है ये ठंडा होने के बाद। गर्म नहीं निकालनी है आपको, ठंडा होने के बाद ही निकालनी है। ये देखिए जैसे मैं दिखा रही हूँ वैसे ही। और अब इसको कट कर करके हमें इसमें डाल देना। ये देखिए नीचे जो पेस्ट बनाया है वो तैयार हो चुका है, अच्छी तरह से ग्राइंड हो चुका है। थोड़ा दरदरा रहना चाहिए क्योंकि दरदरे का टेस्ट अच्छा आता है। अब जो ये सारे टमाटर हैं वो भी मैं इसमें ऐड कर दूंगी और इनको भी एक बार अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी। ये देखिए एक्चुअली में ये बहुत ज़्यादा अच्छी बनी थी, हमने तो एक हफ़्ते तक रखी थी और एक हफ़्ते तक खाई थी इसको। अब एक बाउल में प्याज कट करने हैं आपको। ये कच्चे प्याज ही हैं, डायरेक्ट ऐसे कट कर ले जैसे आपको पसंद हो, स्लाइस में भी कट कर सकते हैं। अब जो टमाटर की प्यूरी बनाई है या चटनी बनी है उसको इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर दे। ये देखिए, ये अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है। आपको बिल्कुल अच्छी तरह से एक एक चीज़ अच्छे से मिक्स कर देनी है। ये देखिए, ये दिखने में बहुत अच्छी लग रही है और टेस्ट में तो अमेजिंग थी ये। ये देखिए, मैं पास से दिखा देती हूँ। गाइज़ प्लीज़ एक बार मेरे कहने के ऊपर इसे ज़रूर ट्राई करें, सभी घर वालों को ज़रूर पसंद आएगी। Thank you guys, bye, like and subscribe please.